हेलो फ्रेंड, आप अपना पीसी या फिर लैपटॉप में LaTeX सॉफ्टवेयर को फ्री में कैसे इंस्टॉल करेंगे हम फुल डिटेल आपको बताएंगे। गूगल क्रोम में आप ये टाइप करिए या फिर मेरा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फर्स्ट लिंक पे क्लिक करिए, जिसमें MiKTeX लिखा है वो वाला लिंक पे आप क्लिक करिए तो इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। फ्रेंड, LaTeX में मैथमेटिकल एक्सप्रेशन टाइप करने के लिए आपको दो चीज़ इंस्टॉल करना पड़ेगा। पहले पहले तो आपको MiKTeX इंस्टॉल करना पड़ेगा, उसके बाद Texmaker इंस्टॉल करना पड़ेगा। पहले MiKTeX को डाउनलोड कर लेते हैं। इसका टोटल साइज है 240 MB। तो डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। LaTeX सॉफ्टवेयर में मैथमेटिकल एक्सप्रेशन को कैसे टाइप करते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में आपको डिटेल में बताएंगे। हम ये वीडियो में सिर्फ इंस्टॉल कैसे करेंगे ये बताएंगे। आप देख सकते हैं मेरा डाउनलोड स्टार्ट हो चुका है। डाउनलोड हो जाने के बाद आप डायरेक्ट इसको इंस्टॉल नहीं कर पाओगे। कैसे इंस्टॉल करोगे हम डिटेल में बता रहे हैं, वीडियो को एंड तक देखिए। तो देखते हैं कहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है। शो इन फोल्डर में क्लिक करते हैं। ये रहा मेरा डाउनलोड, यहाँ पे हो चुका है। इसमें डबल क्लिक करते हैं। उसके बाद ये रेक्टेंगल के अंदर टिक लगवा देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। इसके बाद आपको दो ऑप्शन दिखेगा, आपको फर्स्ट ऑप्शन चूज़ कर लेना है, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। इसके बाद जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे और होगा ही नहीं। इसके लिए आपको पहले एक फोल्डर बनाना पड़ेगा। तो राइट क्लिक करिए और न्यू पे क्लिक करिए। उसके बाद न्यू फोल्डर बना लीजिए। हम बनाते हैं, देखिए यहाँ पे लिखा है new folder 5। Okay, new folder 5 लिखा है। आप ब्राउज़ पे क्लिक करके ये फोल्डर को यहाँ पर ओपन कर लेना है। आप फोल्डर का नाम कुछ भी रख सकते हैं, MiKTeX रख सकते हैं। हम न्यू फोल्डर 5 नाम पे ही सेव किया है। उसके बाद ओके पे क्लिक करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। 4 एंड आस्क मी फर्स्ट के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद स्टार्ट पे क्लिक करते हैं। मेरा इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। इंस्टॉल करने में आपको 15-20 मिनट लग सकता है। फ्रेंड, आप अगर मोबाइल के थ्रू क्वेश्चन सॉल्व करके पैसा कमाना चाहते हैं तो ऊपर में आई बटन क्लिक करके मेरा दूसरा वीडियोस देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। नेक्स्ट रेक्टेंगल से टिक को हटा दीजिए। टिक को हटाने के बाद ओके, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद टेल मी मोर, यहाँ पर रेक्टेंगल से टिक को हटा दीजिए और क्लोज़ कर दीजिए। MiKTeX इंस्टॉल हो चुका है। आप Texmaker इंस्टॉल करना है। डिस्क्रिप्शन में Texmaker का लिंक दिया है, आप उसमें क्लिक करिए तो ये पेज ओपन हो जाएगा। या फिर थोड़ी देर पहले जो लिखा था गूगल पे आप टाइप कर सकते हो देख के देख के।
Texmaker का पेज ओपन हो चुका है, तो फ्री डाउनलोड लिखा है, उसके थोड़ा नीचे आ जाइए। Windows 10, हम Windows में इंस्टॉल करना चाहते हैं तो Windows 10 पे हम क्लिक कर दिया। मेरा डाउनलोड स्टार्ट हो चुका है। हम Windows 10 पे इंस्टॉल कर रहे हैं, मैक या फिर लाइनक्स पे आप इंस्टॉल कर सकते हो। ऑलरेडी डाउनलोड हो चुका है, तो हम शो इन फोल्डर पे क्लिक करते हैं और ये ऑप्शन में डबल क्लिक करते हैं। आप ये रेक्टेंगल में टिक लगवा दीजिए और इंस्टॉल पे क्लिक कर दीजिए। देखिए आपका इंस्टॉल क्लॉक कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद फिनिश। अब हम लोग जो भी मैथमेटिकल एक्सप्रेशन टाइप करेंगे सब कुछ ये Texmaker पे टाइप करेंगे। सारे टैब को क्लोज कर दीजिए। आप देखिए आपको Texmaker को ओपन करके दिखा देते हैं। यहाँ पर हम लोग सब कुछ टाइप करेंगे। LaTeX का सारा काम हम लोग ये Texmaker के अंदर ही करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम बेसिक से आपको LaTeX सिखाएंगे। फ्रेंड, आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो थोड़ा सा प्यार दे दीजिए।